दोस्तो वैसे देखा जाये तो हर इंडस्री में स्टार किड्स को होते ही हैं लेकिन अपने एक्टिंग केरियर में वो ही सफल हो पाते हैं जिनकी एक्टिंग में दम होता है आज की इस लाइफ स्टाल वीडियो में हम ऐसे ही स्टार केट की बात करेंगे जिन्होंने अपनी महनत और लगन से टॉलिवड में अपनी एक अलगी पहचान बनाई है उनका नाम है राम चरन आज राम टॉलिवड के हाइस्ट पेड एक्टर है और ये मकाम पाने के लिए उन्हें काफी स्ट्रगल करनी पड़ी है और इसका अंदाज आप इस वीडियो को देखने के बाद लगा सकते हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप राम के फैन है तो इस वीडियो को कर दो लाइक राम चरन का फुल नेम है राम चरन तीज गोनिंदला और इनका निक नेम है चेरी इनका जन्म 27 मार्च 1985 को मदरास में हुआ था और 2020 के साफ से इनकी उमर हो चुकी है 35 साल राम ने अपनी स्कूलिंग बदमस शीशादरी बाल भवन सीनियर सेकंडरी स्कूल से की है राम को बचपन से ही पढ़ाई में कोई इंटरेस्ट नहीं था वे बचपन से ही एक्टर बनना चाहते थे और इसकी वज़ाई ये भी थी कि राम एक फिल्मी बैक्ग्राउंड फैमली से बिलॉंग करते हैं उन्होंने बचपन से ही अपने पिता को एक्टिंग करते हुए देखा था और बच्पन में ही फैसला कर लिया था कि वे भी अपना पिता की तरह एक एक्टर ही बनेंगे जैसे तैसे करके राम ने सैन्मेरी स्कूल कॉलिज से अपने कॉलिज की पढ़ाई पूरी की और फिर आगे ना पढ़ने का फैसला किया राम पिशे से एक एक्टर, प्रोडिसर और अंटर्पिनियर हैं अब चलिए दूस्तों बात कलेते हैं राम के कैरियर के बारे में इन्होंने टॉलिड में पहली बार 2007 में कदम रखा था और इनकी डेब्यू मुवी का नाम था चिरू था लेकिन इनकी डेब्यू मुवी बॉक्स ओफिस पर सुपर फ्लॉप होई पहली मुवी फ्लॉप होने के बाद राम ने अपनी नेक्ट मुवी के लिए अपने एक्टिंग स्किल्स को इंप्रूव करने के लिए बहुत प्रैक्टिस की और दिन रात एक कर दिये और जब उनकी दूसरी मुवी मागा धीरा आई तो इस मुवी ने बॉक्स ओफिस पर धूम मचा दी इस मुवी को 757 दिन तक सिनिमा में कंटिनियूसली दिखाया गया और यहां से आप इस मुवी की कामयाभी का अंदादा लगा सकते हैं और इस मुवी से राम रातो रात स्टार बन गए 2010 में राम की औरेंज मुवी रिलीज हुई थी और इस मुवी ने भी बड़े परदे पर धूम मचा दी थी इस मुवी ने बॉक्स ओफिस पर 26 करोड का बिजनिस किया था राम के एक्टिंग केरियर की सबसे बड़ी फ्लॉप मुवी थी जन्जीर जो की 2013 में बड़े परदे पर नजर आई थी इस मुवी के वज़ा से राम को काफी क्रिटिसिजन का सामना भी फेस करना पड़ा था और उनकी फैन फॉलॉइंग भी काफी कम हो गई थी इस मुवी से राम के केरियर की सबसे बड़ी सुपर हिट मुवी है रंगस्त लम जो की 2018 में रिलीज हुई थी इस मुवी को राम के एक्टिंग केरियर का टर्निंग पॉइंट भी कहा जा सकता है इस मुवी ने बॉक्स आफिस पर 210 करोड का बिजनिस किया था राम ने अपने एक्टिंग केरियर में बहुत सारे हिट मुवी किया है जैसे येवडू, धुरूवा और कैदी नमबर 150 दोस्तो आपको राम चरन की कौन सी मुवी पसंद है ये हमें नीचे कमेंट करके बताएं अब चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं राम चरन के एवड्स के बारे में रामचरन को बहुत सार रेवार्ट्स मिल चुके हैं डिफरेंट डिफरेंट कैटिगरीज में जिनकी लिस्ट आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं अब चलिए दूस्तो आपको मिलवाते हैं रामचरन की फैमली से राम की बीवी का नाम है उपासना अब चलिए दूस्तो बात कर लेते हैं रामचरन की इंकम की राम एक मुवी करने के 30 करोड रुपे चार्ड करते हैं इसके लावा भी किसी भी ब्रेंड इंडोस्मेंट के 2 करोड रुपे चार्ड करते हैं और राम ने 1.500 करोड की इन्वेस्मेंट्स भी की हुई है, इनसे भी इनकी अच्छी इंकम होती है, चलिए दूसरो बात कर लेते हैं राम की नेटवर्स की, इनकी नेटवर्स है 1250 करोड रुपए, अब चलिए दूसरो बात कर लेते हैं राम चरन के हाउस की, राम चरन अपन बात कर लेते हैं राम चरन की कार्स कलेक्शन के बारे में इनको लग्जिरियोस कार्स बहुत पसंद है और वे एक से बढ़कर एक लग्जिरियोस कार्स के ओनर है राम के पास एक रेंजरोवर है जिसकी कीमत है 4 करोड रुपए इनके पास एक Mercedes S-Class W221 कार भी है जिसकी प्राइज है 2 करोड रुपए इनके पास एक Toyota Land Cruiser कार भी है जिसकी कीमत है 1.5 करोड रुपए इसके लावा राम के पास एक Aston Martin V8 Vintage कार भी है जिसकी कीमत है 3 करोड रुपए तो यह थी राम की लाफ इस्टैल वीडियो अगर आप राम के फैन है तो इस वीडियो को कर दो लाइक और साथ ही साथ शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ और हमें कमेंट करके बताओ नेक्स्ट वीडियो किस तॉल्यूड एक्टर पर देखना चाहते हैं आप यह जो अबसक्राइब आप एक्टर यहाँ प्र वीडियो अजू दोड्कर टॉडियो और विससे आप साथ सल्रुड़एब्पो ड़ एक बाल इस वीडियो अट वीडियों अट वीडियों प्रूड लाइक टूस्ट वीडियों अटीर